नमस्कार साथियो संडे कमेंट जोक्स की एक नई वीडियो के साथ आप सभी का स्वागत है जिन साथियो ने है स्टेक बोलो राजगुर जी के साथ हमसे सवाल पुछेते हैं नी सवालों का जवाब इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ अगर आपने भी कोई सवाल पुछा है तो इस वीडियो के साथ आप बने रहे हो सकता है कि आपकी सवाल का जवाब इस वीडियो में वो आपको मिल जाए नमस्कार सातियों मैं हूँ आपका अपना साती राजगुर जी और आप देख रहे हैं राज स्कूल हैल्प यूटूब चैनल तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं कमेंट का सिल्चला वो शुरू करते हैं लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक जानकार यह आप को देना चाहूँ अगर आप भी यह चाहते हो कि आपके स्वाल को आने वाले संडे कमेंट बॉक्स की वीडियो के अंदर मैं सामिल करूं लेकिन जब भी आप अपना कमेंट करो या फिर सवाल पूछो तो हमेशा कमेंट में हैस्टेक बोलो राजगुर जी टाइप करके उस का सबसे पहला जो सवाल हमने लिया है इंस्टार्ग्राम से क्योंकि हमने आपको बताया था जो साथे इंस्टार्ग्राम पे हमसे हैस्ट आक wives ओलो राजगुर जी के साथ सवाल पूछेंगे उन्हीं की सवाल है वीडियो के अंदर वह सामिल के collateral करेंगे तो सबसे पहले to dont पर लिखने वाले साथ हैं इनकी आइडिया है रहमान टू सीक से शेवन धरी और यह लिखते हैं कि सिरिमान कख्षा 10 के विदारती का ओनलाइन एडमिसन नहीं किया तो अब उन्हें कैसे परमोट करेंगे और रिजेल्ट वो कैसे बनाएंगे तो मैं यहां पर रहमान को कहना चाहूंगा देखिए यह दी आपने PSP पोर्टल पर कख्षा 9 से लेके कख्षा 12 तक सेशन 2020-21 में किसी भी स्टुडेंट का एडमिसन आप नहीं कर पाऊगे तो फिल हाल आप सेशन 2020-21 में कोई भी एडमिसन आप नहीं कर पाऊगे बच्चों का ना तो आप परमोट सर्टि हैं जिन्होंने पिछले सेशन में PSP पोर्टल पर वो एडमिसन नहीं कर पाई या उनको एड़ हो नहीं कर पाई तो समस्या लगवग काफी सारे स्कूल साथ होंगे फिल हाल इसका कोई भी समाधदान नहीं है इसके बारे में सिख्षा वाग के द्वारा कोई नई गाइडल से लिया है और लिखने वाले जिनकी ID है आई परदीब 234567 और यह लिखते हैं कि सर मैंने 12 कलास में इंप्रूमेंट किया है लेकिन कोलेज में पुरानी मैन एक्जाम की मारक सीट ही लगाई है सर्फ फूचर में कोई इस्चू तो नहीं है तो मैं यहां पर परदीब को कहना माँ चाहूंगा देखे घर आपने इंप्रूमेंट कि मारक सीट नहीं लगाई है फुरानी वाले लगाई है और उस सब लिखते हैं कि सर मानेता एकिकर्ण में हमारे पास arts commerce और science की है लेकिन हमसे commerce subject एड़ नहीं हो पाई और इसके लिए क्या करना होगा profile update में commerce subject को स्लेक्ट नहीं कर पाए इससे आगे मानेता की copy scan करते हैं चड़ाते हैं तो वहाँ पर कोमर सब्जेक्ट को नहीं ले रहा है इसके लिए कोई उपाई बताए तो देखे सेने जी मैं आपको कहना चाहूंगा हलांकि मैं बता देता हूं सेने जी के बारे में सेने जी अपने राजिस्थान के अंदर बहुत सारी स्कूलों का काम हो एक सा सब्जेक्ट की बात कर रहे हो तो वहाँ पर आप वह फेकल्टी है एड नहीं कर पाया विदाले प्रोफाइल के अंदर जहां पर आप जो मानेत अगरा वगरा की जानकारी देते हो वहाँ पर अभी किलिक नहीं हो रहा है या फिर एड करने में कोई दिक्कत आ रही है तो फ फाइनली आप अपने जो मनेत अब्ड वाला जो पॉर्टल उसको लोग कर दीजीगा क्योंकि जब तक आप उसली कि करोगे तब तक आपकी श्कूल की जो फाइल है वह ओफीस बें नहीं जाएगी क्योंकि पहले आप लोग करोगे उसके बाद वह फाइल है लोग करते ही द अप संप्रक करने के बाद उनको कहना कि सर मेरी एक बार प्रोफाइल वो अन्लोग कर दीजेगा तो अन्लोग कर देंगे जब तक आप ऊशे आनली समभिट या लोग नहीं करोगे तब तक वो अन्लोग भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो स्कूल हो वो हँग्या फो पहले अगले साथ लिखने वाले अनिल धाका और अनिल धाका जी लिखते हैं गरामेड एरिया के अंदर रजिस्टर किरायनामा और लेंड कनवर्जन की आफसेक्ता है क्या और किसी स्कूल की दूसरी जगह ब्रांच उसी स्कूल के नाम से खोलने के लिए क्या प्रोसेस है प्लीज ह सामद देखिए चैसे इस्कूल ग्रामेड एरिया की हो चैसे रिचेतर की हो वहाँ पर एक तो रजिस्टर किरायनामा और वह में जो कनवर्जन है दोनों कमपल्सरी वह तो करना ही आपको पड़ेगा ठीक है अब बात करते हैं यहाँ पर एक इसकूल को अलग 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 अ बात करना चाहते हैं तो देखी वैसे तो इसकी कोई नियम वाली नहीं है कोई प्रोसेस नहीं है क्योंकि अगर माली जीए एक स्कूल है उसकी आप सब ब्रांच ओपन करना चाहते है तो उसके लिए भी आपको अलग-अलग मानेता हो लेने पड़ती है अलांकि एक जो सब्सक्राइब करें लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि मानेता तो एक है और आप उसी मानेता से दूसरी जगह इसकूल ओपन कर रहे हैं तो यह बिल्कुल नेमानुसार गलत होगा ऐसी ब्रांच आप उपन नहीं कर सकते लेकिन इसके बाद आप यह सवाल करोगे कि सर मैंने पहले तो चलती नहीं और बड़े वाले नाम सी वह चलने लगे तो ऐसे में इसकी कोई सब ब्रांच हो नहीं होती है नियमानोसार हाँ एक सोसाइटे के अंदर आप दो या दो से अधिक स्कूल ओपन कर सकते हो अलग लग इस्तान पे वह चला सकते हो साइद आप समझ गये ह अगले साथी का कमेंट लेते हैं और अगले साथे लिखने वाले पदीप बादूज लखते हैं दो और नहीं कमेंट कर दिया तो सहची में कमेंट आ गए या आ गये हैं तो इनका जवाब साइब इनको मिल गया चला अगला कोमेंट लेते हैं और अगले साथ लिखने वाले हैं विशाल भाटिया और विशाल भाटिया जो लिखते हैं कि सर मैंने RBC 12th ITI and CVT का फोरम भरा था अब क्या होगा पास तो हो जाएगा ना रोल नमबर ना कोई कागेज मारेक सीट कहां मिलेगी कब आएगी तो देखे मैं यहाँ पर एक चीज नहीं समझ पाया हूँ कि या तो आपने ITI के अंदर फोरम भरा है या फिर RBC बोर्ड के अंदर 12th कलास का आपने फोरम भरा है तो देखे दोनों स्थितिकी बात करें यहाँ पर अगर RBC बोर्ड की बात करें तो वैसे RBC बोर्ड ने कक्षा 10 और कक्षा 12 के स्टुडेंट को बिन अप्रीक से आगा में कक्षा में पर्मोट कर दिया अब कैसी मारक सीट आएगे मारक का सिस्टम कैसर आगा यह तो एक अलग बात तक क्योंकि इसके लिए अभी तक कि बोर्ड के दोरा कोई भी नई गाइडलाइन वो जारी नहीं कीगी इसके बारे में आगे की वीडियो में मैं जानकारी देता रहूंगा जैसे कोई अपडेट आएगा अगर अपना इटा की बात करें तो विया देखिए का फिलाल ऐसी कोई सिस्टम नहीं हुआ कि वो पर्मोट करेंगे या नहीं करेंगे तो इस बारे में मैं आपको कलियर ज पर आप पूझे इस्टा पर डियम कीजिएगा वहां पर आपको मैं थोड़ा डिटेल से बता दूगा चली अगला कमेंड लएते हैं और अगले साथी लिखने वाले हैं सतीस कुमार सर्मा और यह लिखते हैं कि आरबेसी टेंथ रिजेल्ट किस बेस पर डिकलेर होगा तो यह स्वाल काफी सारे साथियों ने पूछा है अलांकि मैंने यहां पर सतीस का जो स्वाल हो ले लिया काफी सारे स्टुडेंट हैं जो टेंथ कलास की जो फिलाल अलांकि क्योंकि परमोट होगे तो इस स्वाल है कि नंबर है या फिर जो रिजेल्ट है वो कैसे बनेगा तो मैंने आपको बता दिया कि बोर्ड के द्वारा इस बारे में फिलाल कोई भी दिसानिर्देश जारी नहीं किये गए अब जैसे उनके नए दिसानिर्देश आ जाएंगे तो जहां तक मुझे लगता है कि यह जो अथोर्टी है वो इसकूल वालों को देंगे इसकूल वालों से कुछ नंबर बेस है वो मांगेंगे जैसे कि CBC बोर्ड ने मांगे उसी इसाब से अब देखते हैं कि क्या नहीं फैसला है बोर्ड के द्वारा लिया जाता है लेकिन आपको यहां टेंचन नहीं लेने जब आपको पर्मोर्ट कर दिया है तो मारक सिट भी है बोर्ड आपको देगा अब परसंटेज की बात यहां पे नहीं रही किसी पर लागू ही नहीं होती आपको नहीं लेना नहीं कोई जानकारी आएगी तो आगे की वीडियो के अंदर आपको जानकारी मिल जाएगा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना बेल आइकना वह दबा लेना उन नोटिफिकेशन उसे भी ओन कर लेना ताकि वीडियो का जब कोई नया अपलोड करो तो नोटिफिकेशन वह आपको मिल जाए चलिए अगले साथी का कमेंट लेत कशा एक से बारत तक की स्टुडेंट की ओनलाइन कलास के इंटरी करनी है तो ऐसे में बहुत सारी स्कूल साथियों के बड़ी समझ से आगी कि उन्होंने तो ओनलाइन कलास किसी भी माद्यम से नहीं ले तो यहां पर एक कन्फ्यूज की इस्तिती हो गई है तो देखिए वै इस बारे में इस पस्ट गाइडलाइन नहीं है और क्या समाधान निकालता है वह भी मुझे इस बारे में नहीं पता क्योंकि वहां के दौरा तो कुछ कहा ही नहीं गया बहुत सारी स्कूल साथियों की यह समझ से आ रही है कि ओफ्लाइन वालों का क्या होगा तो विया इस आपको कलियर जबाब हो नहीं दे सकता है जब तक विवाग की नहीं गाइडलाइन नहीं है क्योंकि पोर्टल पर क्यों ओनलाइन क्लास की जानकारे मंगें आप कहने के तोर पे आप वैसे ओफ्लाइन की अगर आपने पढ़ाई करवाई है तो जैसे आप लिग दो कि महमने वह गत पर जाके वरक बुक है वैसे लिग दो लिंक डालने की कोई आप सेकता नहीं है अगर बगर लिंक के काम नहीं ले रहा तो वाट्सप का लिंक डाल दो देखते कि आगे क्या विवाग को काम लेता है या क्या नए जो दिशान ने दिरसे वह जारी करता हुए तो आग हमारे मारक्ष भी बढ़ेंगे तो देखिए केसों में आपको खहना चाहूंगा फिल्हाल बोर्ड के दौरा इस बारे में कोई गाइडलाइन नहीं जारी गई अगर आपने इंप्रूमेंट का फोरम या सभी स्टूडेंट को परमोट कर रहे हैं तो आपको भी बाया किसी किसी आधार के उपर आपको आगे की काक्षा में परमोट किया जाएगा आपके जो इंप्रूमेंट वो किया जाएंगे लेकिन यार इंप्रूमेंट का तो पता ही कैसे चलेगा क्योंकि नंबर वाला सिस्टम तो साहिद मुझे यहां पर नहीं लग रहा है तो आप देखते अगला जो कमेंट है थोड़ा सा अजीब है इस कमेंट को मैंने इसलिए सामिल किया है क्योंकि दोस्तों आपको पता है देखिए यह लिखने वाले पहले मैं इनका नाम बता देता हूं डिफेंस ट्रिक ग्यान और यह लिखते हैं हम इंस्टागराम नहीं चलाते तो क्या हम नहीं पूछ सकते ओके यह उमीद नहीं थी दो देखिए डिफेंस ट्रिक ग्यान जी लिखते हैं कि देखिए मैंने कहा था कि जो साथी इंस्टागराम के उपर मुझे अपना सवाल पूछेंगे उन्हें के सवाल हमें वीडियो के अंदर सामिल कर पाऊंगा अब यह साथी कि हम तो इंस्टागराम यूज शी नहीं कर रहें तो दोस्ता अगर आपको मैं यह कहुं तो सारी कोसिप्र कर पाता कि मन जल्दी कर पाऊं जल्दी से सामिल जवाब लोग जब जब को एक फिल्टर करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है एक समझ से आती है आप मजबूरी को समझने की कोशिस करो और जब भी आप यह चाहते हो कि यार मेरा को इस्सू है मेरा कोई सवाल है और वीडियो के मादम से आप उस सवाल का जवाब पूछना चाहते हैं तो आप मेरा जो इसलिए मैंने इंस्ट्रागराम पे आपके सभी जो सौाल है साथियो से मांगे थैं तो कई साथियो ने सवाल भी किये हैं कुछ के सवाल मैं यहाप लिए भी हैं तो आपको नराज होने कोई बात नहीं है आगे को नया तरीका वो अपनाते हैं हालांकि YouTube के तार्ण आइसी क सात्यों ने सवाल हमसे किया और माफी चाहता हूं कि हो सकता है कि बहुत सारे सात्यों मुझे सवाल भी पूचा होगा और hashtag राजगुरजी टेक को भी यूज किया गा साइद उनके सवाल का जवाब है मैं इस वीडियो में नहीं दे पाया उनसे मैं माफिच आओगा इसके लाँ हो सकता है कि जिन साथियों ने सवाल भी पूछा है लेकिन hashtag राजगुरजी है या फिर hashtag बोलो राजगुर्जी जो take है उसको आप यूज किया करो ताकि मैं एक filter लगा लूँ और आपके सवाल को मैं तुरुंत है वीडियो में सामिल कर लूँ तो ऐसे मैं आगर आगे की वीडियो में सामिल करने की पूरी-पूरी कोशिस करूंगा पता ना आज की वीडियो आपको कैसे ल तब तक के लिए जाहिन, जाहारत!